निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं, कैसे देख रहे हैं?
chirag भैया जिंदाबाद,
निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं।
नगर निकाय चुनाव रद्द हो गए हैं।
और बीजेपी और जेडीयू इस मुद्दे पर आमने सामने है। बता रही है
डाउन कीजिए ना जी,
माइक नीचे कीजिए ना आप लोग, माइक थोड़ा नीचे कर लीजिए।
बीजेपी कह रही है कि अति पिछड़ा विरोधी है।
नीतीश कुमार सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे क्या?
भाई नीतीश कुमार जी अति पिछड़ा विरोधी ही नहीं, बिहारी विरोधी हैं। पूरी बिहार की जनता के विरोध में निर्णय लेने वाले मुख्यमंत्री अगर कभी कोई इतिहास में होंगे तो वो हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ही होंगे। उनकी हर नीति, हर फैसला बिहार की जनता के विरोध में ही रहता है, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। तो अगर भाजपा उन पे आरोप लगा रही है, मैं तो कहूँगा भैया भाजपा से कि सिर्फ वो अति पिछड़ा विरोधी ही नहीं, दलित विरोधी ही नहीं, पूरी बिहार की जनता के विरोध में। आज तक मुझे बता दीजिए ना भैया, मुख्यमंत्री जी ने बिहारियों के हित में कौन से कार्य किए, कौन से निर्णय लिए हैं जिससे बिहार का विकास हुआ हो या बिहार बनस्पत बाकी राज्यों के बेहतर प्रदर्शन बिहार ने किया। और ये आंकड़े हम ही लोगों के नहीं है भैया, ये नीति आयोग के आंकड़े हैं, सरकारी आंकड़े हैं जो ये दर्शाते हैं कि विकास के जितने मापदंड हो, भले वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, रोजगार हो, हर मापदंड में बिहार सबसे पिछले पायदान पर है। और अगले पायदान पे कब चला जाता है? जब बात होती है अपराध और भ्रष्टाचार की। तो यकीनन ये बातें जब उठ उठ कर आती हैं, युवा विरोधी नहीं है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी। क्या किए हैं भैया युवाओं के लिए आज तक? इन्होंने 2005 में कहा था कि मेरा सपना है कि बिहार से पलायन किए हुए जितने लोग हैं वो बिहार वापस आएं। 2005 से आज तक जो मुख्यमंत्री पिछले 17 सालों में अपने सपने को पूरा नहीं कर पाए, वो किसी दूसरे के सपने को क्या पूरा करेंगे? तो ये तमाम परिस्थितियां जिस तरीके से बिहार में उत्पन्न हो रही हैं, ये दर्शाता है कि जब तक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी प्रदेश के नेतृत्व करते रहेंगे तब तक प्रदेश का विकास होना असंभव है।
बिहार में दो सीटों चुनाव है, आपकी पार्टी की क्या रणनीति रहेगी?
दो सीटों पर चुनाव है, क्या स्टैंड है आपका?
भाई आप सबकी जानकारी में है कि कल बिहार संसदीय बोर्ड की
निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं, कैसे देख रहे हैं?
chirag भैया जिंदाबाद,
निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं। निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं, कैसे देख रहे हैं?
chirag भैया जिंदाबाद,
निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं। निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं, कैसे देख रहे हैं?
chirag भैया जिंदाबाद,
निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं। निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं, कैसे देख रहे हैं?
chirag भैया जिंदाबाद,
निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं। निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं, कैसे देख रहे हैं?
chirag भैया जिंदाबाद।
निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं। निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं, कैसे देख रहे हैं?
chirag भैया जिंदाबाद।
निकाय के चुनाव रद्द हो गए हैं।